दोस्तों यहाँ पे आपको चार पिक्चर दिखता होगा। ये तमाम picture legend of India, Bharat के नामी ग्रामी चेहरे में से एक है। तो अच्छा रुकिए रुकिए रुकिए, ये कोई ऐतिहासिक या समाजशास्त्र पढ़ाने वाला क्लास नहीं है। ये एक टेक चैनल है, यूट्यूब चैनल, जिसमें ये बताया जाए कि पिक्चर को किस तरह से ट्रिगर करके और इसका इंफॉर्मेशन को आप दे सकते हैं माउस क्लिक के बाद। तो चलिए सबसे पहले हम एक ब्लैंक पेज ले लेते हैं और इस पेज में ऑटो सेव गैलरी से हम एक रेक्टेंगुलर राउंडेड रेक्टेंगुलर शेप ले लेते हैं। इसको हम यहाँ पे हेडिंग बनाएंगे। यहाँ पे हम लोग लिखेंगे लीजेंड ऑफ इंडिया और यहाँ से टेक्स्ट उठाते हैं और यहाँ से हम डिवाइस, फिलहाल हम डिवाइस लेंगे। इससे पहले हम लीजेंड ऑफ इंडिया लिए थे, यहाँ पे हम डिवाइस लिए और यहाँ पे हम इफेक्ट वगैरह दे के एक हेडिंग बना लिए। अब एक सर्कल लेते हैं। सर्कल को हम शिफ्ट कंट्रोल पकड़ते हुए राउंडेड करते हुए उसके ऊपर और एक राउंडेड रेक्टेंगुलर शेप लेते हैं उसी सर्कल के ऊपर और यहाँ से इसको बैक कर देते हैं ताकि ये हमारा जो सर्कल है ये ऊपर में दिखे। अब इसको हम एक बॉर्डर दे देते हैं। बॉर्डर देने के बाद यहाँ पे आप एक हेडिंग देते हैं, टेक्स्ट हेडिंग। यहाँ पे हम लिख देते हैं प्रोसेसर। जो जो डिवाइस से रिलेटेड हम इंफॉर्मेशन डालेंगे उसका फोटो और यहाँ पर इसका पिक्चर और कुछ इंफॉर्मेशन लिख लेते हैं। तो ये प्रोसेसर का एक पिक्चर में लगाएंगे। यहाँ पे कुछ एक डमी इंफॉर्मेशन हम लिख चुके हैं। अब यहाँ पे ये प्रोसेसर को आप क्रॉप करके सर्किल कर लीजिए या नहीं भी करिएगा तभी चलेगा। अब इसको सब एक साथ सेलेक्ट करिए, सिर्फ सर्कल को अनसेलेक्ट कर लीजिए कंट्रोल पकड़ते हुए। अभी सब चीज़ सेलेक्टेड है, सिर्फ सर्कल अनसेलेक्टेड है। ये बैक में चले गया, हम इसको फ्रंट में कर लेते हैं, इसको बैक करके। अब ये तमाम चीज़ ग्रुप हो गया सिर्फ सर्कल को छोड़ के। अब ये ग्रुप हो गया। अब इसको ऊपर हम एनिमेशन लगाएंगे और यहाँ से हम वाइप एनिमेशन सिंपली देते हैं और इसका डायरेक्शन को हम फ्रॉम लेफ्ट कर लेते हैं। सर्कल हमारा है, एनिमेशन हमारा लग गया है और इसको हम कलर वगैरह चेंज कर लेते हैं और इसको हम कंट्रोल डी करके डुप्लीकेट कर लेते हैं। जितना भी डिवाइस है, जितना भी पिक्चर को आपको इन्फॉर्मेशन को निकालना है उस तरह से आप कर लीजिए। तो यहाँ पर ही छः है, हमें पारी पारी से हम नाम चेंज कर लेते हैं। प्रोसेसर है, यहाँ पर ही रैम है, हार्ड डिस्क है, ग्राफिक्स कार्ड है, जो जो है सबका चेंज कर लीजिए। यहाँ पर तमाम जो सर्कल है इसके ऊपर हम लोग पिक्चर को पहले सेट करेंगे। तो चलिए हम इसके ऊपर राइट क्लिक करते हैं और कॉपी करते हैं। जैसे ही कॉपी करते हैं क्लिप बोर्ड में सेट हो गया, ठीक है। अब प्रोसेसर को लगाने या हार्ड डिस्क हो तो चलिए ऑप्टिकल ड्राइव हार्ड डिस्क के ऊपर राइट क्लिक करते हैं और फॉर्मेट शेप में जाते हैं और यहाँ पर फिल का ऑप्शन आपको मिलेगा। यहाँ पे जाके पिक्चर टेक्सचर फिल को आप सेलेक्ट कीजिए, क्लिप बोर्ड के ऊपर क्लिक कीजिए। देखिए आपका हार्ड डिस्क का पिक्चर यहाँ पे आ गया है। उसी तरह से पारी पारी से आप प्रोसेसर को लाइए, राइट क्लिक करिए, तमाम चीज़ को उसी तरह से बना लीजिए। तो सबके साथ एनिमेशन भी लगी है, सबके साथ पिक्चर भी आ गई है। इसको हम डिलीट कर देते हैं, इसका कोई काम नहीं है, इसको मिडिल में कर देते हैं और यहाँ से अब इम्पोर्टेंट काम है ट्रिगर करने। तो सबसे पहले होम में जाते हैं और यहाँ पर ही सिलेक्ट में जाकर सिलेक्ट पेन को ऑप्शन को सिलेक्ट करते हैं और यहाँ से यहाँ पे एनिमेशन है हमारा जितना भी लगा हुआ यहाँ पर इसको ओवल थर्टी सेवन में सेलेक्ट करते हैं तो देखिए हमारा फिलहाल ऑप्टिकल ड्राइव सेलेक्ट हुआ है, यानी कि ओवल थर्टी सेवन हमारा ऑप्टिकल ड्राइव है। इसको हम नाम चेंज कर लेते हैं। चलिए इसको हम लोग नाम चेंज कर लेते हैं, शॉर्टकट में कोई नाम लिख देते हैं, ओ पी डी लिख देते हैं। और इसी के नीचे हमको ग्रुप दिख रहा है, इस ग्रुप को, ये वाला ग्रुप है, इसको हम चेंज कर लेते हैं, यहाँ पर ओ पी डी वन कर देते हैं ताकि हमको समझ में आए पिक्चर के साथ ये group O P D one का है। उसी तरह हम एस एम पी एस को करते हैं और यहाँ से एस एम पी एस देते हैं और इसका ग्रुप भी हम चेंज कर लेते हैं, S M P S one कर देते हैं। पारी पारी से हम सब चीज़ का चेंज कर लेते हैं, RAM, optical drive, hard disk सब का हम चेंज कर लेते हैं। अब हमारे यहाँ सामने में आ गया हो सकता, ये वाला हमारा शायद नहीं हुआ। अब टाइमिंग में जाते हैं और यहाँ से ट्रिगर में जाते हैं और स्टार्ट इफेक्ट ऑन ट्रिगर, ये वाला किस चीज़ का पिक्चर था उसी पिक्चर को हम लोग सिलेक्ट करते हैं। ये प्रोसेसर का था, यानी कि पी आर हम लोग यहाँ सेलेक्ट करेंगे, ओके करेंगे। अब चलिए हम इसको थोड़ा सा स्लाइड करके देख लेते हैं। देखिए हमारे ये माउस है, यहाँ पे ग्राफिक्स कार्ड में बाहर क्लिक करने से ये जाता है, इसको ऊपर जैसे करते हैं हमारा हैंड का सिंबल आता है, इसको ऊपर क्लिक करने के बाद ही इंफॉर्मेशन हमारा निकलेगा। ठीक है, अब पारी पारी से हमको सब चीज़ को ट्रिगरिंग करना है, तो बस ऊपर में जो है इसको ऊपर राइट क्लिक करना है और सेलेक्ट करना है और टाइमिंग वाला ऑप्शन में जाना है और यहाँ से हमको ट्रिगर में जाना है, स्टार्ट इफेक्ट, और यहाँ से जी सी माने ग्राफिक्स कार्ड को सिलेक्ट कर लेते हैं, कर लेना है। देखिए अब ग्राफिक कार्ड के ऊपर भी हम लोग करते हैं तो हैंड्स का ऑप्शन आता है। पारी पारी से हम सबका ट्रिगरिंग कर लेते हैं पिक्चर के साथ और इन्फॉर्मेशन में जो स्लाइड होके आएगा, सॉरी एनिमेट होके आएगा। तो तमाम चीज़ को हम स्लाइड कर लिए हैं। अब इसको ऊपर क्लिक करते हैं तो ऑप्टिकल आता है, इसको ऊपर क्लिक करते हैं। ये प्रेजेंटेशन के हिसाब से काफ़ी अच्छा होने वाला है। आप किसी भी टॉपिक को ऊपर उसको प्रेजेंट करके अब हर एक टॉपिक के ऊपर जब क्लिक करिएगा तो उसी से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन आपके सामने आएगा और उसके साथ आप डेमोन्स्ट्रेशन देते रहिए, आपको प्रेजेंटेशन को काफ़ी अट्रैक्टिव और इंफॉर्मेटिव बनाने वाला है। तो ये वीडियो आपको पसंद आया तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। इससे मिलता जुलता बहुत सारा वीडियो है, आप इसको यहाँ क्लिक करके देख सकते हैं। चलिए आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में लोग फिर से कोई नया टिप्स के साथ आते हैं। बाय, टेक केयर, अपना ख्याल रखिए।